उसी समय धीरे धीरे मंद्र मंद्र गति से श्री हनुमान जी प्रवेश करते हैं। क्या वर्णन किया महर्षि वाल्मीकि ने। जैसे ही मुख्य द्वार से प्रवेश करते हैं, भीतर जाकर के ही देखते हैं, एक तरफ एक अद्वितीय विश्वविद्यालय का निर्माण हो रखा है, जहां बड़े बड़े राक्षसों के बालक बड़े बड़े विद्वान ब्राह्मणों के द्वारा विविध प्रकार के वेदांत, वैशेषिक, न्याय और सांख्य और मीमांसा ग्रंथों के षड्दर्शनों का संदर्भ आस्वादन और अध्ययन कर रहे हैं। बैठ करके बड़ी बड़ी मंत्रणा और उस पूरे पूरे अध्ययन की व्यवस्था में राज की व्यवस्था का कोई संबंध नहीं है। बाहर क्या चल रहा है, आज तो विश्वविद्यालय राजनीतियों के केंद्र बन गए हैं, पर उस समय रावण का वो अद्वितीय विशेष वो विश्वविद्यालय जहां बड़े बड़े भटक विद्यार्थी बैठ करके शास्त्रों का गहन चिंतन करते। एक तरफ आगे आकर के देखा तो बड़ी अद्वितीय यज्ञशालाएं बनी हुई थी, जहां बड़े बड़े पुरोहित बैठ करके अनंत श्रुतियों का पाठ करते हुए वहां सारे ग्रह नक्षत्रों की अनुकूलता को व्याप्त कर रहे थे। थोड़ी दूर आगे बढ़े तो हनुमान जी ने देखा कि एक तरफ बड़ी अद्वितीय मल्लशाला थी, बड़े बड़े असुर पहलवान वहां बड़े बड़े दावपेच लगा रहे थे। छुप करके हनुमान जी के हाथ में भी खुजली चल गई। उनने सोचा पर अभी धैर्य रखना ठीक है, अभी कूद गया तो गड़बड़ हो जाएगी। बड़े बड़े मल्ल योद्धा अखाड़े में युद्ध कर रहे थे। देखा बड़ा अद्वितीय बड़ा भारी गलियारा बीच में बना था, जिसके दोनों तरफ स्वर्ण के कलश लगे हुए थे। दोनों तरफ लगे हुए वृक्षों की द्रुमिल छायाओं में जब गुथे हुए पुष्प नीचे बिखरते थे तो ऐसा लगता था चमकदार फर्श के ऊपर गिरे हुए श्वेत पुष्प ऐसे लगते थे कि जैसे कोई अत्यंत रूपवती नारी के कंठ में कोई मुक्ताहर की माला डली हुई हो। उसकी वो लावण्यता और उसकी सौंदर्यता ऐसी अद्वितीय हो गई हो, वो सारी लंका सुंदर सजी हुई दुल्हन की तरह प्रतीत होती थी। हनुमान जी ने ये सब देखा, अचंभित हो गए। एक जगह गए, बड़े बड़े लोग शनिचर को मना रहे हैं, हनुमान जी रावण ने शनिचरी पकड़ के बिठा रखे हैं, काल को उल्टा लगा रखा है। सबरे बैठे देवता वहां पर बंदी की तरह बैठे हैं, अपने लिए अनुष्ठान कर रहे हैं कि हम कब मुक्त होंगे इसके चंगुल से। मंत्रजाल, यंत्रजाल और तंत्रजाल, ये तीन जाल उस समय उसने अपनी लंका के ऊपर अवस्थित किए हैं। ये सब उसकी तंत्र की बात है महाराज, उसी परिवेश का है। ये सब उसके भीतर स्निग्ध है महाराज। चारों तरफ लंका के सुव्यवस्था को देखकर हनुमान जी अचंभित हैं, भाई क्या वैभव है, क्या आकर्षण है।
मंद्र मंद्र गति से देखते हैं सीता जी कहाँ मिलेंगी। गोस्वामी तुलसीदास जी ने तो विभीषण की तुलसी का गमला और धूप की सुगंध और राम नाम के उच्चारण से हनुमान जी को मिला दिया और समाधान हो गया। पर वाल्मीकि जी ने कोई हनुमान विभीषण से नहीं मिलाया है। यहां तो प्रतिभा ही दूसरी दिखाई है। प्रत्येक स्थान पर जाकर सब जगह घूम घूम के हनुमान जी देखते हैं सीता कौन हो सकती है, उसके उसकी गति, उसकी गमक, उसका गमन आगमन अवस्थान अवलोकन हसन दसन विलोकन उड्डयन उत्थापन, ये जितने प्रकार के क्रियाकलाप होते हैं उन सब के बीच में वो कैसी सूक्ष्मता है जो राम के परम तेज को धारण कर सके। जैसे स्वाति नक्षत्र की बूंद को कभी व्यर्थ नहीं जाती, अगर शंख में गिर जाए तो सीप बन जाती है, अगर गैया में गिर जाए तो गोरोचन बन जाती है, अगर नाग में गिर जाए तो नागमणि बन जाती है। उसी प्रकार से ये सीता जैसी स्वाति नक्षत्र की बूंद का स्वरूप कैसा होगा? निश्चित रूप से तीन सौ पैंतीस प्रकार से स्त्री गमन करती है, बाईस प्रकार से स्त्री भाषण करती है। जितने भी उनके सात हजार सात सौ सत्तासी प्रकार के कटाक्ष हैं, जिसमें अनंत मकराकृत कुंडलों में जो राम के भी दिव्य कुंडलों को विकंपित कर दे ऐसी प्रतिभा है। ये सब साहित्य है महाराज। भारतीय मनीषा में जब पहले संवाद हुआ करता था तो इसी शास्त्र की मंजूषाओं में बैठ करके आचार्य रत्न लुटाता था महाराज। मालपुआ चाशनी में न डूबा हो तो फीका लगता है, कथा साहित्य में न डूबी हो तो फीकी है महाराज। ये उसका स्वरूप है। हनुमान जी देखकर अचंभित हो रहे हैं, क्या ये नारी हो सकती है सीता जैसी? ये नारी मां जैसी हो सकती है? या इनके पास वो सौरभ्यता है जो राम के तेज को पास में अनुभूत कर सके? एक बार तो मंदोदरी के कक्ष में जाके दूर से उसको ताक रहे थे, वो खड़ी खड़ी अपना श्रृंगार करती थी। पीछे से हनुमान जी ने देखा, हाँ, जो इसकी रूपाकृति है, जो इसकी नम्रता है, जो इसकी वामता है, जो इसका दक्षिणत्व है, जो इसका गमनागमन है, जो इसका उड़राज मुखता है, मृगराज कटता है, जो गजराज मंद्र गतिता है। तब मंदोदरी जैसे ही मुड़ी, उल्टे कर दिए गए शंख के समान जिसकी चुबुक थी, बड़ी चंचल हुई मृगी के द्वारा जिसकी हिल रही नयन पटलों पर पुतलियां थीं, किसी दिव्य सौम्य चल रही पवन के साथ, जैसे किसी दिव्य बरगद के वृक्ष। एक दिव्य मंडप बना हुआ था जिसमें एक हजार सोने के खंबा थे। हनुमान जी ने उसमें भीतर से गंभीरता से देखा तो उसकी भूमि के ऊपर बड़े सुंदर दुनिया के बड़े बड़े पुखराज लग रहे थे, बड़े बड़े माणिक मणि लग रही थी। उसके भीतर देखा तो एक सुंदर सोने के द्वार, सोने का बड़ा सुंदर दिव्य द्वार था और उसी स्वर्ण का दिव्य नक्काशीदार गर्भगृह बना हुआ था। और भीतर देखा तो सबसे पहली एक दिव्य सीढ़ी थी नीलम की, उसके ऊपर देखा तो एक सीढ़ी थी पुखराज की, उसके ऊपर देखा तो एक सीढ़ी थी पारसमणि की, और ठीक उस पारसमणि के पीछे एक अशोक का बड़ा भारी सिद्ध वृक्ष उगा हुआ था जो उसकी छत को फोड़ करके बाहर निकल रहा था। और ठीक उससे टिक करके एक परम साध्वी ज्योत्सना साक्षात शक्ति बैठी हुई थी। ये रावण देख करके अचंभित हो गया। ये वाल्मीकि का ये शास्त्र ने वो कोई वो सीरियल में तो दिखा बेचारी फर्श पे बैठी है रोती हुई सी। वो सी, कई लोग तो सीरियलों को सत्य मान लेते। हमसे किसी ने कहा महाराज जी ये डायलॉग क्यों बोला हनुमान जी ने? मैंने कहा कहाँ लिखा है? बोले एपिसोड नंबर सिक्सटी में। मैंने तो रामायण ला तब तो समझ में आवे। हम उस दिव्य सहस्त्र स्तंभ मंडपम का वर्णन है, एक हजार मंडप का है। हनुमान जी एकदम पहचान गए, हाँ इनका गति, इनका गमक, इनकी आर्द्रता, इनकी उदारता, ये जो इनके इनकी उड़राज मुखता, दिव्य धनुष की आकृति के समान जिनकी दिव्य मधुर भौएं, जैसे कोई बड़े भारी साम्राज्य के बीच में महारानी बैठी हो और दोनों तरफ से दासियां पंखा झलती हों, ऐसे ही जो इनके दिव्य मस्तक के बीच में आज्ञा चक्र है उसको दोनों पलकें पंखा झल रही हों। जिस प्रकार से हिमालय की कंदराओं में की गुफाओं में से सुरंध सुरभित दिव्य मलयाचल पवन चलती है, उसी प्रकार जिनके नासापुटों में से दिव्य सौगंधित दिव्य वायु का आघात चल रहा है। जैसे दिव्य रात्रि के अमावस्या के अंधकार में भी ध्रुव का तारा दूर से चमकता है, उसी प्रकार जिनके नासिका के ऊपर दिव्य नथनी चमक रही है। ऐसा अद्वितीय दिव्य दर्शन करके हनुमान जी बद्धांजलि पूर्वक बैठ गए। कैसे मिलूं, क्या मिलूं, क्या जाके बोलूं। उसी समय बड़ी जोर से डिम डिम घोष हुई, सावधान सावधान सावधान।
लंकाधिपति रावण का आगमन हो रहा है। मंद्र मंद्र गति से धरती पर धमक करता आगे आगे बड़े बड़े मागध जन सूत जन बड़े बड़े नगाड़ों को बजाते सावधान सावधान की ध्वनियां करते, पीछे कई सारी राक्षसियां नृत्य करती आ रही थी और उन सब के बीच में काले वेशों को धारण करके और जिसके एक तरफ का दुपट्टा धरती के ऊपर लिधड़ता आ रहा था, ऐसा रावण आया जिसके एक हाथ में चंद्रशाला खड़ग थी, जो चंद्रशाला खड़ग की नोक धरती के ऊपर एक रेखा को खींचती चली आ रही थी, जैसे किसी जमाने में सगर के रथ के पहियों ने इस धरती के ऊपर सप्तद्वीप सप्त समुद्रों की रचना कर दी थी, उसी प्रकार खड़क के उस उस रावण की खड़क की नोक धरती के ऊपर एक रेखा खींचती जा रही थी। दोनों तरफ खड़ी हुई उसकी मंदोदरी आदि सब गृहिणियां उसके साथ थीं। कभी भी रावण सीता जी से अकेले मिलने नहीं आया। जब आया अपनी पत्नियों को साथ में लेकर के आया। सब अपनी पत्नियों को लेकर रावण पहुंचा। सीता जी ने सामने देखते ही अपनी नजर घुमाई और एक तृण पड़ा था, उस तृण को उठा लिया। आहा हा, कई बार बड़े बड़े हाथियों को एक तिनका भी मार देता है। हे सीता, उस तपस्वी में तुझे क्या मिलता है? वो राज्य से निकाल दिया गया है। इस दुनिया में कौन सा सुख है जो तुझे दे सकेगा? ये जितनी यहां मेरी पत्नियां खड़ी हैं, इन सबको मैं तेरी दासी बना दूंगा। इस पूरी लंका का तू तू अधिपति साम्राज्ञी हो जाएगी। मेरे प्रस्ताव, प्रेम प्रस्ताव को स्वीकार कर ले। क्या है उनके पास? केवल जंगलों में पड़ी रही धूल में उनका अंग सन चुका है। उन्हीं एक तपस्वियों के वेशों को धारण करके अयोध्या से निकाले हुए बंजारों की तरह इधर से उधर घूमते हैं। सीता जी ने तृण उठाया। हे रावण, मैं अगर इस तृण को फेंक दूं तो इसी समय तेरा संहार हो जाएगा। तू सत्य कहता है। अगर राम मेरे पति होते तो मैं कब का छोड़ देती। तू मेरा हरण कर लाया। एक बात तुझे आज बताना चाहती हूं रावण, राम मेरे पति नहीं है, मेरे प्रिय हैं। पति को तो मर्यादाओं से छोड़ा जाएगा, पर प्रिय को कैसे छोड़ा जाए? आज मेरे सामने गड़बड़ा रहे रावण, अगर तेरे में साची सामर्थ्य थी तो मेरे रघुनाथ के साथ युद्ध करके मुझे लेकर आता। कायरों की तरह वेश बदल करके मात्र मेरा हरण करके तू यहां ले आया। मेरे राघवेंद्र के पुरुषार्थ का तैने कहां दर्शन किया है?
अगर वो क्रुद्ध दृष्टि तेरे ऊपर डाल दें तो उस दृष्टि से निकल रही ज्योति भी हजारों त्रिशूलों का रूप धारण करके तेरे अंगों का भेदन कर देंगी। ओहो, हनुमान जी जब सीता जी के जवाब को सुनते तो ऊपर बैठे झूमते, महाराज जय हो जय हो, आज मुझे साक्षात शक्ति का दर्शन हो रहा है, साम्राज्ञी का दर्शन हो रहा है। आज पता चला कि जिनकी दिव्य कांति के ऊपर रघुनाथ भी लट्टू होकर घूमते हैं, वो मेरी मैया जानकी कैसी है। महाराज रावण ने मुंह बनाया, क्या कायरों की तरह मुझे ले आया और अब मुझे प्रस्ताव दे रहा है। पराक्रम दिखा और मेरे स्वामी के साथ युद्ध कर, बच गया तब बात करेंगे। महाराज रावण ने कहा मैं दो महीना का समय देता हूं, अगर मेरी बात स्वीकार करी तो ठीक है, नहीं तो मैं तुझे बलात् यहां से छीन के ले जाऊंगा। राक्षसियों को कहा इसको समझाओ। रावण उसी समय चला गया। सीता जी भावुक होकर सहिष्णु हो गईं। पास में सब राक्षसियां और डराने लगीं तो त्रिजटा ने सबको भगाया और संभाला। मैंने एक स्वप्न देखा है कि कोई एक बानर आने वाला है, त्रिजटा ने कहा। वाल्मीकि की कथा ऐसी चलती है।